Hello everyone, I am Samiul Islam. Today in this video I am going to discuss about baryons. तो baryons से पहले मैंने शुरुआत किया था particle physics का। पहला जो वीडियो मैंने डाला था वो है फंडामेंटल इंटरैक्शन। उसके बाद मैंने जो वीडियो डाला है वो है Elementary Particles का डेफिनेशन और उसके क्लासिफिकेशन में। फिर आता है लेप्टॉन, फिर मेसॉन, और ये जो है अब baryons का वीडियो है। ठीक है, तो एलिमेंट्री पार्टिकल में अगर आपको याद है तो Elementary Particles को दो हिस्से में बांटा जाता है। एक है मैटर ऑफ मैटर पार्टिकल्स और दूसरा है quanta of force. Matter particles में uh, दो चीज़ होती है, वो है Leptons और एक है हैड्रॉन्स। हैड्रॉन्स में दो चीज़ है, एक है Mesons, दूसरा है baryons. तो आज जो है हम baryons के बारे में बात करेंगे। Mesons Leptons के बारे में हम बात कर चुके हैं। और जो baryons में है, baryons में दो दो चीज़ें हैं, एक है न्यूक्लियॉन्स और दूसरा है हाइपरॉन्स। ठीक है, तो अगर किसी ने वो Leptons और एलिमेंट्री पार्टिकल का क्लासिफिकेशन Leptons या मेसॉन का वीडियो अगर किसी ने नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने अभी बताया आपको कि baryons में दो चीज़ें हैं, एक है न्यूक्लियॉन्स और दूसरा है हाइपरॉन्स। न्यूक्लियॉन्स में दो चीज़ें हैं, एक है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और हाइपरॉन्स में कौन सा कौन सा पार्टिकल है अब जो है आप यहाँ पे देखिए। जैसे कि यहाँ पे आप देखिए प्रोटॉन न्यूट्रॉन है, फिर ये है लैम्डा, ये है लैम्डा, फिर ये है सिग्मा प्लस, फिर सिग्मा ज़ीरो, फिर सिग्मा माइनस। ठीक है, और अब जो है ये है कैस्केड ज़ीरो, फिर जो आएगा कैस्केड माइनस, और ये है ओमेगा माइनस। ठीक है, यानी यहाँ पे कुल मिला के कितने जो है कि पार्टिकल है baryons में, देखिए यहाँ पे जो है कुल मिला के दो न्यूक्लियॉन है और लैम्डा तीन चार और तीन सिग्मा है, यानी छः और नौ, कुल मिला के नौ पार्टिकल है। ठीक है, जैसे कि Leptons में भी या Mesons में भी मैंने आपको बताया है कि Leptons का चार्ज के बारे में बताया है, मास के बारे में बताया है, स्पिन के बारे में बताया है, इंट्रिंसिक पैरिटी के बारे में बताया है। यहाँ पर भी baryons में जो है कि मैं यहाँ पे आप लोगों को baryons में भी पार्टिकल्स का यहाँ पे charge, mass, isospin, I three and intrinsic parity, life time, anti particle, इन सब के इन सब के बारे में डिटेल्स में आपको बताऊंगा, किसका कौन से पार्टिकल का क्या चार्ज है, क्या इंट्रिंसिक पैरिटी है, ठीक है। अच्छा, तो पहले जो है मैं शुरू करता हूँ प्रोटॉन से, जहाँ पे प्रोटॉन का चार्ज जो होता है प्लस वन होता है और मास जो होता है वो है नाइन थर्टी। आप यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ कि प्रोटॉन का जो मास होता है वो होता है nine thirty eight point three M E V, ठीक है। फिर यहाँ पे ये चीज़ जो है ये डबलेट क्रिएट कर रहा है प्रोटॉन न्यूट्रॉन, ठीक है। इसी वजह से आइसोस्पिन क्या हो गया, हाफ, यानी एक का होगा प्लस हाफ और एक का होगा माइनस हाफ। आप यहाँ पे आइसोस्पिन पे एक चीज़ नोटिस अगर आपने किया होगा तो मैं आपको बता दूं कि मान लीजिए एक जो कॉम्बिनेशन है, यानी कॉम्बिनेशन मैं बता रहा हूँ इस वजह से कहीं पे हम लोग देख रहे हैं कि डबलेट है, कहीं पे देख रहे हैं कि या ट्रिपलेट है, ठीक है, कहीं पे सिंगलेट भी है। तो जहाँ सिंगलेट है उसके बारे में तो बात ही नहीं करेंगे, सिंगलेट में आइसोस्पिन ज़ीरो होता है और I three component भी ज़ीरो होता है। लेकिन जहाँ पे डबलेट आ जाता है आइसोस्पिन में, वहाँ पे क्या होता है, आइसोस्पिन हो जाता है हाफ, और यहाँ पे हाफ तो एक पार्टिकल का फिर हो जाता है plus half, I three component जो होता है प्लस हाफ होता है, दूसरा पार्टिकल का माइनस हाफ होता है। प्लस हाफ किस पार्टिकल का होता है, आप अगर गौर से आपने अगर देखा होगा तो आप नोट आपने नोटिस किया होगा कि अगर प्लस चार्ज है, यानी चार्ज अगर प्लस है, प्लस वन या किसी अच्छा डबलेट में मान लीजिए कि एक है प्लस वन का और एक है ज़ीरो का, तो प्लस वन का जो चार्ज का पार्टिकल जो होगा उसका आइसो I three component जो होगा वो प्लस हाफ होगा, और जहाँ पे ज़ीरो है तो वो हो जाएगा माइनस हाफ। अगर मान लीजिए कि दो डबलेट है, एक का चार्ज है ज़ीरो और एक का चार्ज है माइनस वन, तब क्या होगा, उसमें आपको ये दिखाई देगा कि ज़ीरो चार्ज का जो पार्टिकल है उसका आई I three component जो है वो है प्लस हाफ, और माइनस वन जिस चार्ज चार्ज का जो पार्टिकल होगा उसका जो हो I three component होगा वो हो गया आपका माइनस हाफ, ठीक है।
इसी तरीके से ट्रिपलेट में, ट्रिपलेट में क्या क्या, ट्रिपलेट में आपने देखा होगा कि ट्रिपलेट में तीनों चार्ज होते हैं, एक होता है प्लस वन, एक होता है जीरो, एक होता है माइनस वन। यहाँ पे ट्रिपलेट में आइसोस्पिन क्या होता है, आइसोस्पिन होता है वन। लेकिन किसका I three component plus one होता है, किसका माइनस वन होता है, किसका जीरो होता है। जिसका प्लस वन चार्ज है उसका I three component plus one, जिसका जीरो चार्ज है उसका आई थ्री कंपोनेंट जीरो, जिसका माइनस वन चार्ज है उसका I three component minus one. ठीक है, ये चीज़ मैंने आपको यहाँ पे एडिशनल बता दिया। तो चलिए यहाँ पे प्रोटॉन की बात हो रही थी, तो प्रोटॉन की I three component हमें क्या मिला, प्लस हाफ। अब जो हम लोग देखेंगे इंट्रिंसिक पैरिटी। अच्छा, इंट्रिंसिक पैरिटी मैंने Leptons के बारे में बात किया था, तो Leptons में आपको बताया था कि Leptons का जो पार्टिकल, जो जितने सारे Leptons पार्टिकल हैं उनके इंट्रिंसिक पैरिटी जो है वो प्लस वन है। baryons के भी जितने भी baryons हैं उनके इंट्रिंसिक पैरिटी जो है प्लस वन है। कहाँ एक्सेप्शन आया? एक्सेप्शनल है Mesons. Mesons से जितने भी Mesons पार्टिकल्स हैं उनके इंट्रिंसिक पैरिटी क्या है, माइनस वन। और एंटी पार्टिकल्स के किसी भी कहीं पे भी आप baryons के लिए लीजिए या Mesons का ले लीजिए या Leptons का ले लीजिए, तीनों का ही एंटी पार्टिकल, एंटी पार्टिकल्स का जो इंट्रिंसिक पैरिटी होगा वो ऑपोजिट होगा। ठीक है, यानी Leptons के एंटी पार्टिकल, सारे एंटी पार्टिकल्स के इंट्रिंसिक पैरिटी क्या हो गया, माइनस वन। Mesons का सारे एंटी पार्टिकल्स का इंट्रिंसिक पैरिटी क्या हो गया, प्लस वन। और उसी तरीके से यहाँ पे baryons में जितने भी एंटी पार्टिकल्स हैं baryons के, ठीक है, तो उनके इंट्रिंसिक पैरिटी क्या होगा, माइनस वन। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान में रखें, बहुत काम में आएगी आपको। ये जो मैंने जितने भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ वो आपको बहुत ही ज़्यादा काम में आएगी, नेट गेट एग्ज़ाम में, और भी एग्ज़ाम्स हैं हमारे फिजिक्स में, तो उन सब में आएगी, ठीक है, काम में। जो लाइफ टाइम है प्रोटॉन की वो है, मतलब प्रोटॉन जो है वो एक स्टेबल पार्टिकल है, ठीक है। और एंटी पार्टिकल ऑफ प्रोटॉन क्या है, एंटी पार्टिकल ऑफ प्रोटॉन है पी बार, ओके, ठीक है। अब न्यूट्रॉन की बात करते हैं, तो न्यूट्रॉन में यहाँ पे देखिए कि न्यूट्रॉन का चार्ज क्या है, सबको पता है न्यूट्रॉन न्यूट्रल पार्टिकल है, यानी न्यूट्रॉन का चार्ज क्या है, जीरो, ठीक है, यहाँ पे नोट किया हुआ है, आप देखिए। अब जो आप देखेंगे कि न्यूट्रॉन का चार्ज हो गया जीरो, अब मास कितना है, मास 939.6 MeV, स्लाइटली थोड़ा सा ज़्यादा है प्रोटॉन के मास से, ठीक है, यानी न्यूट्रॉन का मास ज़्यादा है थोड़ा सा प्रोटॉन से। ये दो मास आपको मैं कहूँगा कि आप याद रखिए, ठीक है, याद रखेंगे तो अच्छा होगा।
अब जो हम बात करेंगे वो, वो है आइसोस्पिन के बारे में। तो न्यूट्रॉन का आइसोस्पिन क्या हो जाएगा, हाफ। वहीं पे, अ, I three component for neutron क्या होगा, माइनस हाफ, यहाँ पे देखिए। फिर इंट्रिंसिक पैरिटी तो हर जितने भी baryons हैं उनके लिए प्लस वन है, तो सारे baryons के लिए इंट्रिंसिक पैरिटी प्लस वन होंगे, यहाँ पे भी प्लस वन। और लाइफ टाइम ऑफ न्यूट्रॉन जो है बहुत ज़्यादा है, इसी वजह एट नाइन्टी एट सेकेंड, ओके। और न्यूट्रॉन का एंटी पार्टिकल एन बार, ओके। अब हम लोग बात करेंगे लैम्डा के बारे में, ठीक है। तो लैम्डा के बारे में बात कर लेते हैं। तो लैम्डा एक बैरियन है जिसका चार्ज है ज़ीरो। कहीं कहीं ये, ये लैम्डा है और लैम्डा, आ, कहीं कहीं पे ऊपर में ज़ीरो भी लिखा हुआ रहता है, तो आप अगर किसी किताब में होगा ज़ीरो लैम्डा ज़ीरो भी लिखा जाता है इसको। तो इसका चार्ज जो है ज़ीरो है। इसका मास यहाँ पे नोट किया है, देखिए one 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 five point six, okay. Isospin, क्योंकि यह सिंगलेट पार्टिकल है इसी वजह से इसका आइसोस्पिन ज़ीरो हो गया, और ज़ीरो है तो I three कंपोनेंट भी ज़ीरो होगा, ठीक है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और बाकी जो है इंट्रिंसिक पैरिटी जो है तो हर बैरियन के लिए वो प्लस वन है, इसमें भी देखने की बात नहीं है। baryons मतलब इंट्रिंसिक पैरिटी आपको प्लस वन लिखना पड़ेगा। और लाइफ टाइम जो है यहाँ पे आप लाइफ टाइम यहाँ पे देखिए कितना लिखा है मैंने, ten to the power minus ten second, इसके लगभग इतना है लैम्डा पार्टिकल का लाइफ टाइम। और यहाँ पे मैंने जो, अ, anti particle of lambda, lambda bar, ठीक है। अब देखेंगे तीनों सिग्मा के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सिग्मा प्लस है, सिग्मा जीरो है, सिग्मा माइनस है, यानी ये क्या है, ट्रिपलेट है। तो ट्रिपलेट होने की वजह से सिग्मा प्लस यानी यहाँ पे आपको, आ, सिग्मा प्लस का चार्ज क्या है, प्लस वन, ऊपर ही दिया हुआ है कि सिग्मा प्लस दिया हुआ यानी प्लस वन। फिर इसका मास जो है लगभग इन तीनों का मास थोड़ा सा स्लाइटली इधर उधर है, लेकिन, आ, लगभग सेम है, eleven eighty nine point three seven, ये एम ई बी, ठीक है। और आइसोस्पिन जो है, आ, as it is, uh, from triplet family, okay, as it is from triplet family, so the isospin for sigma plus that is 1, and third component of isospin that is, uh, I3 that is plus 1. And here what is the intrinsic parity? Intrinsic parity is plus 1, okay, no doubt. Uh, now, uh, the lifetime for this sigma plus that is 10 to the power minus 11, and the antiparticle of sigma plus that is sigma minus, okay.
और आगे बढ़ते हैं, सिग्मा ज़ीरो के बारे में बात करते हैं। सिग्मा ज़ीरो में क्या है, सिग्मा ज़ीरो का जो यहाँ पे आप देखिए कि चार्ज जो है ज़ीरो है। फिर इसका मास देखिए 1192.4848 MeV, जहाँ पे ये इसका आइसोस्पिन तो हमें जैसे कि ये ट्रिपलेट फैमिली है, आइसोस्पिन वन है और इसका चार्ज ज़ीरो है और ट्रिपलेट फैमिली से है, तो इसका आई थ्री कंपोनेंट क्या हो गया, ज़ीरो। ठीक है, मैंने थोड़ी देर पहले ही डिस्कस की थी ये बात। और इंट्रिंसिक पैरिटी तो प्लस वन है और लाइफ टाइम लगभग ten to the power minus fifteen second है। और बाकी जो एंटी पार्टिकल है, anti particle of sigma zero that is sigma zero bar. आगे बढ़ते हैं, सिग्मा माइनस के बारे में बात करते हैं। तो सिग्मा माइनस में यहाँ पे आप आ, देखेंगे इसका चार्ज जो है माइनस वन है, जहाँ पे इसका मास यहाँ पे नोट किया हुआ है वो देखिए 1197.34 MeV, जहाँ पे इसका isospin obviously one, triplet family, and charge क्या है minus, so minus one I three component minus one, intrinsic parity plus one. और इसका लाइफ टाइम यहाँ पे दिया हुआ है ten to the power minus twenty second. ठीक है, और सिग्मा माइनस का, सॉरी यहाँ पे सिग्मा माइनस का एंटी पार्टिकल क्या हो जाएगा, सिग्मा प्लस होगा। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा सिग्मा प्लस यहाँ पे नोट कर लीजिएगा। अच्छा, अब जो पार्टिकल के बारे में बात करेंगे वो है, एक है कैस्केड और कैस्केड ज़ीरो और कैस्केड माइनस। ठीक है, तो कैस्केड ज़ीरो कैस्केड माइनस ये दोनों फॉर्म करते हैं एक डबलेट। ठीक है, तो डबलेट के लिए आ, तो सिग्मा ज़ीरो है यानी इसका चार्ज क्या हो गया ज़ीरो। फिर इसका mass thirteen one three one four point nine zero M E V. ठीक है, कैस्केड माइनस का चार्ज क्या है माइनस वन। ठीक है, और तो इसका मास कितना है thirteen twenty one point two nine. Okay, अब जो है ये डबलेट फैमिली से है, तो डबलेट फैमिली से होने के कारण इसका आइसोस्पिन क्या हो जाएगा हाफ। ओके, दोनों का इसका चार्ज ज़ीरो है, इसका माइनस है, तो मैंने बताया ज़ीरो और माइनस में से ज़ीरो को हम प्लस लेंगे, माइनस को हम माइनस लेंगे। अगर प्लस और ज़ीरो होता तब प्लस को हम लोग प्लस में लेते, फिर ज़ीरो को हम लोग क्या लेते माइनस में। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिए। आप केओन में, केओन में देखेंगे वहाँ पे दो पार्टिकल है, वहाँ पर भी डबलेट फैमिली है, एक है के प्लस और के माइनस।
तो वहाँ पे के प्लस का I three component minus half है और के जीरो का I three component, sorry K plus का I three component plus half है, के जीरो का I three component minus half है। लेकिन यहाँ पे कैस्केड जीरो का आई थ्री कंपोनेंट क्या है, प्लस हाफ, और कैस्केड माइनस का आई थ्री कंपोनेंट है माइनस हाफ। इंट्रिंसिक पैरिटी तो प्लस वन है, पहले ही बताया कि baryons जितने भी baryons हैं उनकी इंट्रिंसिक पैरिटी जो है वो प्लस वन है। और यहाँ पे जो है लाइफ टाइम जो है ten to the minus ten second है दोनों के ही। और कैस्केड जीरो का जो एंटीपार्टिकल है वो कैस्केड जीरो बार है, और यहाँ पे कैस्केड माइनस का एंटीपार्टिकल कैस्केड प्लस है, ठीक है। लास्ट पार्टिकल baryons का जो है वो है ओमेगा माइनस, ये बाद में लास्ट में डिस्कवर भी लास्ट में हुआ था, ठीक है। तो इस पार्टिकल में जो है कि ओमेगा माइनस यानी चार्ज क्या है, चार्ज है माइनस वन, ठीक है। Mass of this particle one zero seven two point five M E V, और ये जैसे कि सिंगलेट फैमिली से है तो सिंगलेट यानी that means इसका आइसोस्पिन हो गया जीरो, और आइसोस्पिन जीरो हो गया यानी आई थ्री कंपोनेंट भी क्या हो गया जीरो। अब जो है इंट्रिंसिक पैरिटी तो हर baryons के लिए प्लस वन है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जो है इसका लाइफ टाइम जो है ये ten to the minus ten second है। तो चलिए अब जो बात करेंगे हम लोग बात करते हैं कि जैसे कि मैंने बताया था कि Elementary Particles को आप तीन तरीके से भाग कर सकते हैं, बांट सकते हैं कि पहला जो है लाइटर मास पार्टिकल, फिर है intermediate mass particle, then heavier mass particle. तो लाइटर मास पार्टिकल कौन सा है, लेप्टॉन। इंटरमीडिएट मास पार्टिकल कौन सा है, Mesons. हेवियर मास पार्टिकल कौन सा है, वो है baryons, ठीक है। यानी इनके जितने भी पार्टिकल्स है वो मास ऑफ प्रोटॉन से ज़्यादा मास के हैं, ठीक है। मास ऑफ प्रोटॉन क्या कितना है, nine thirty eight point three M E V, ठीक है। तो अब जो है कि यहाँ पे जैसे कि Leptons जो है, Leptons का जो पार्टिकल्स है वो वीक इंटरैक्शन और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरैक्शन फील कर पाते हैं, वहाँ पे स्ट्रॉन्ग इंटरैक्शन वो Leptons जो है फील नहीं कर पाते। तो Mesons और baryons जो है ये दो जो यानी हैड्रॉन्स जो है, मेसॉन baryons मतलब हैड्रॉन्स, तो हैड्रॉन्स जो है strong interaction, electromagnetic interaction, weak interaction, तीनों इंटरैक्शन जो है फील कर सकते हैं।
और एक पॉइंट यहाँ पे मैंने फिर से आपको यहाँ पे नोट किया है कि intrinsic parity for baryons that is plus one, for anti baryons that is minus one. Okay, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे मैंने बात किया बैरियन के बारे में, तो बैरियन नंबर होते हैं, ठीक है। तो baryon number for all baryons that is plus one, और baryon number for all anti baryon particles that is minus one, और baryon number for all other particles that means for mesons and leptons that is zero. Okay, जैसे कि हमने लेप्टॉन नंबर के बारे में पढ़ा था, तो बैरियन नंबर है baryons के लिए, baryon number for all baryons that is plus one, baryon number for all anti baryons that is minus one. ध्यान रखना पड़ेगा बहुत ज़्यादा ये सारे चीज़, ये छोटे छोटे चीज़ हैं, ये चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा हर साल। ये जो तीन चीज़ मैंने आपको बताया ना अभी, Leptons के बारे में एक वीडियो बनाया है, फिर मैंने बनाया है Mesons के बारे में, फिर अभी जो बना रहा हूँ वो baryons के बारे में है। तो ये तीन वीडियो से आपको CSIR NET के एग्ज़ाम में हर साल पाँच मार्क का क्वेश्चन रहता ही है। कोई कोई साल एक्सेप्शन और हो भी सकता है, लेकिन आप देखेंगे कि हर साल रहता है क्वेश्चन। गेट में भी देखेंगे, हर कोई एग्जाम में ये तीनों जो Elementary Particles के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। यहाँ पे हम लोग और एक चीज़ बात कर लेते हैं कि एंटीबैरियंस के लिए क्या-क्या चीज़ सेम होंगे, क्या-क्या चीज़ सेम नहीं होंगे। जैसे कि यहाँ पे क्या-क्या सेम होंगे, मास जो होगा बैरियन का मास और एंटी बैरियन का मास, दोनों का मास सेम होगा। आइसोस्पिन दोनों के लिए सेम होगा। Life time anti baryon baryon दोनों के लिए सेम होगा। ऑपोजिट किसके लिए होगा, ऑपोजिट में मतलब ऑपोजिट साइन होगा, ठीक है। तो चार्ज अगर बैरियन का जो चार्ज होगा उसका एंटी पार्टिकल, एंटी बैरियन का करस्पॉन्डिंग एंटी पार्टिकल का चार्ज उसका ऑपोजिट होगा, यानी ऑपोजिट साइन होगा सामने। इंट्रिंसिक पैरिटी ऑपोजिट होता है और बैरियन नंबर ऑपोजिट होता है, ठीक है, एंटी, एंटी baryons के लिए, यानी एंटी पार्टिकल्स और baryons के लिए। तो इस वीडियो में यही तक baryons के बारे में हमने बात किया, और आपको अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर आप लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए, और वो देख लीजिएगा कि नोटिफिकेशन बेल आइकन आपने दबाया है या नहीं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो ठीक है, अगर कोई डाउट आपको हो या कोई सलाह हो, आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं। शुक्रिया, thank you.